Hi everyone, I am Shweta and welcome back my channel Style corner by Shweta. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसा फेसpack जो कि आपके कलर को करेगा एक टोन लाइट, यानी कि आपका है डार्क कलर और आपको भी फेयर Skin चाहिए तो उसके लिए मैं आपके साथ एक फेसpack शेयर कर रही हूँ। और हम देखते हैं कि मार्केट में बहुत सारी क्रीम अवेलेबल होती है इस चीज को लेके, बहुत सारे हम देखते हैं एड्स भी आते हैं और मे भी उनसे कलर लाइट हो भी जाता है, लेकिन वो परमानेंटली सॉल्यूशन नहीं है इस चीज का। पर उससे हमारी Skin पे इतने साइड इफेक्ट हो जाते हैं कि हमारी Skin पे पिंपल्स हो जाते हैं, रिंकल्स हो जाते हैं और झुर्रियां हो जाती है, जिसके कारण जो हमारी Skin है वो लटक जाती है क्योंकि हमारी Skin उससे बहुत ज्यादा लूज हो जाती है। तो आज हम ट्राई करेंगे एक ऐसा नेचुरल तरीका जिससे आप अपनी Skin को परमानेंटली गोरा कर सकते हैं। एक दो बार में ही आपको इसका फर्क नजर आने लग जाएगा। तो गाइस, जितने भी इंग्रेडिएंट इसमें आज हम यूज करेंगे वो हमारे घर में बहुत ही इजीली अवेलेबल हो जाते हैं। इसको बनाना भी बहुत ही इजी है और लगाने के बाद आपको खुद को इसको एक दो बार में ही आपको इसका फर्क नजर आने लग जाएगा। और अगर आप इसे हफ्ते में एक वीक में दो से तीन बार यूज करते हैं तो आपको इससे परमानेंटली गोरापन मिलेगा। तो सबसे पहले आज मैं आपको इसे बनाना सिखाऊंगी और जितने भी इंग्रेडिएंट हम यहाँ यूज कर रहे हैं उनसे हमारी Skin को किस तरीके से फायदा है वो चीज मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो अब जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले हमें लेना है हाफ टेबल स्पून चंदन पाउडर और इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में आपसे मेंशन कर दिया है, आप वहां से परचेज़ कर सकते हैं। चंदन पाउडर बहुत ही अच्छा होता है Skin के लिए, ये Skin को टाइट और ब्राइट बनाता है। जितनी भी आपको झुर्रियों की प्रॉब्लम है ये उन सबको रिमूव करता है। तो अब नेक्स्ट हमें लेना है half tablespoon aloe vera gel. Aloe vera gel skin के लिए बहुत ही अच्छा होता है, ये सारे पिंपल्स को रिमूव करता है। अगर आप रात में भी एलोवेरा जेल अपने चेहरे पर लगा के सोते हैं तो चेहरा एकदम से ब्राइट हो जाता है, बहुत ही Skin को ग्लोइंग और ब्राइट करता है। नेक्स्ट अब लेना है विटामिन ई का कैप्सूल। एक विटामिन ई का कैप्सूल चाहिए एंड then उसमें छेद करके निडल की हेल्प से उसका जेल निकालना है। विटामिन ई का कैप्सूल फे, फेस के लिए बहुत ही अच्छा होता है, ये फेशियल की तरह वर्क करता है और चेहरे को बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनाता है। अब नेक्स्ट मैं यहाँ ले रही हूँ गुलाबरी का गुलाब जल। तो गुलाब जल एक क्लींजर की तरह वर्क करता है और आपको उतना गुलाब जल चाहिए जितना कि आपका फेस पैक बिल्कुल रेडी हो जाए, उतने गुलाब जल की आपको नीड होगी। तो आप एक बार अपने फेस पैक को अच्छे से मिला के देख लीजिए कि फेस पैक बन के बिल्कुल रेडी है क्या, उतना ही आपको गुलाब जल चाहिए। अब लेना है आपको लेमन जूस। तो इसके लिए आपको चाहिए हाफ लेमन और उसकी टू से थ्री ड्रॉप्स इसमें डालनी है। तो गाइस, जो नींबू होता है वो चेहरे के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इसमें विटामिन सी और पोटेशियम होता है जो कि चेहरे के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है एंड ये सनटैन को रिमूव करता है, आपका पहले वाला गोरापन वापस लाता है। अब इन्हें अच्छी तरीके से आपको मिक्स करना है और फेस पैक रेडी है।
इस, इस कंसिस्टेंसी का आपको फेस पैक चाहिए और आप देख सकते हैं फेस पैक बनके बिल्कुल रेडी है। इस कंसिस्टेंसी का आपको फेस पैक चाहिए। अब आप देख सकते हैं मैंने फेस को बिल्कुल क्लीन कर लिया है, फेस वॉश कर लिया है। अब हमें फेस पैक अपने फेस पे अप्लाई करना है।
तो गाइस, फेस पैक लगाने से पहले आप अपने बालों को बैंड की हेल्प से पीछे बांध लीजिए और या फिर आप जूड़ा बना सकते हैं। तो अपने हाथों से या ब्रश की हेल्प से किसी से भी आप फेस पैक अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ मैं हाथों से ही कर रही हूँ और पूरे फेस पे आपको अच्छे से इसे फेस पैक लगाना है।
तो गाइस, ये जो फेस पैक है आपकी Skin को ग्लोइंग और ब्राइट बनाएगा। आपको एक दो बार में ही इसका फ़र्क देखने को मिलेगा, क्योंकि इसमें हमने जितने भी इंग्रेडिएंट यूज़ किए हैं ये सभी Skin के लिए बहुत ही अच्छे हैं, बहुत ही फ़ायदेमंद है और जल्दी से आपका जो कलर टोन है वो बहुत लाइट हो जाएगा। तो गाइस, उसके बाद आपको वेट करना है ten to fifteen minutes. Ten to fifteen minutes में ये फेस पैक बिल्कुल सूख के रेडी हो जाएगा। उसके बाद आपको फेस वॉश करना है और आप देख सकते हैं कि मैंने फेस वॉश कर लिया है। तो आप देख सकते हैं मुझे कितना अच्छा इंस्टेंट ग्लो मिला है।
तो गाइस I hope आपको आज का मेरा वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर की एक ऐसी होम रेमेडी जिससे आपको बहुत ही जल्दी आप अपने Skin टोन को लाइट कर सकते हैं। आपको बहुत ही अच्छी Glowing skin मिलेगी अगर आप इसे रेगुलर बेस पे यूज करते हैं, जिस तरीके से मैंने वीडियो में बताया। और I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा तो आप लाइक जरूर करेंगे, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और उसके पास में ही है बेल आइकन, उसे भी प्रेस कर देना जिससे आपको मेरी आने वाली और वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। और अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है या फिर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से जाके मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। तो अब मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय गाइस।